वेल्कम तो यूटुब चैनल मेनाक्षिमेंज क्लासिज आज हम करेंगे इसमें कोश्चन नंबर 6 और यह कोश्चन नंबर 6 आज देखें एक बार क्या है हमने स्टार्ट किया था चैप्टर नंबर 7 लीनियर एक्वेशन इन वन वरियेबल वक्षुट 1 का हम 5 कोश्चन कर कोश्चन दिया गया 9z-13 is equal to 11z plus 27 पहले हम इसको solve करना है उसके बाद चेक करना है तो यहां से देखो equal की जगह equal लिखो 9z यहां पर यह प्लस यह वली टर्म यहीं के यहीं आई तो symbol change नहीं हुआ अब यह 11z अगर इदर लेके आउंगे तो minus के हो जाएंगे 11z ठीक है अब दोनों constant part बचे और उनको हमें right hand side लिखना है प्लस के 27 यहीं पे लिखे रहे ठीक है यह माइनस के 13 नहीं दर जाएंगे तो प्लस के 13 होगे चाहो तो यहां प्लस 13 लिख लो यह इसके आगे लिख लो कोई फरक नहीं पड़ता उसे plus 13 equal किजेगे equal अब आप यहां से देखो plus के 9Z है और माइनस के 11Z है ठीक है अब different symbol है तो different symbol है तो हमें आपर क्या करना पड़ेगा subtract करना पड़ेगा same sign keep and add but different sign subtract तो 9 में से 11 में से 9 subtract करेंगे तो 2Z आएंगे 11 बड़ा उसका symbol minus है तो minus same rule यहां लगाएंगे same sign keep and add यह same sign है तो इनको add करेंगे तो कितना हो जाएगा 7 और 310 0 40 ठीक है 27 बड़ा उसका symbol plus है तो plus ठीक है और लगाओ ना लगाओ क्योंकि वह already होता है यहां पर अब आप यहां 40 आया है तो अब आपको पहले तो यहां से इस minus को हटाना है ठीक है या फिर आप ऐसे देखो इसको लिख लो multiply में लिख लो minus 2 multiply Z Z यहीं लिखा रहा है is equal to 40 ठीक है यह minus 2 multiplication में ठीक है इध्यान से देखो यह minus 2 multiplication में है तो इधर जाकर divide में आएगा minus 2 ठीक है cancel करो 2 1s आ 2, 2 2s 40 तो Z का अंसर आता है 20 by 1 आ रहा है 20 by 1 को 20 लिखें और minus का symbol है तो उसको उपर लगाओ नहीं चिलगाओ एक ही बात होती है तो हमेशा minus उपर ले जाते है ठीक है तो यहां से हमारा answer है Z is equal to minus 20 यह हमारा इसका solution आया है अब हम इसको check करने है तो left hand side का answer अलग से निकाल लेंग left hand side हमारी है 9 Z minus 13 और right hand side हमारे पास है 11 Z plus 27 यहां से देखो is equal to 9 Z की जगह मुझे लिखना है minus 20 तो मैंने Z की जगह bracket में लिखा minus 20 और इसके बाद है minus 13 अब यह 9 और minus 20 bracket है bracket मतलब multiplication है इनकी बीच में ठीक है तो 9 को 20 से multiply करेंगे 180 और minus के है यहां से आएगा minus 13 सेम साइन है तो सेम साइन है तो इनको add कर देंगे 80 में 13 add करेंगे तो कितना हैगा 3 193 बड़ा नंबर 180 है तो उसका सिंबल आएगा minus ठीक है तो यहां से left hand side से आता है minus 193 right hand side से चेक करते है 11 ऐसे Z की जगह लिखेंगे minus 20 plus में आएगा 27 जब bracket open करेंगे तो 11 और minus 20 multiplication में आएगे minus का minus लगाओ 20 और 11 को multiply करेंगे तो 220 आजाएगा plus 27 ठीक है अब यहां पर same sign है same sign नहीं sorry different sign है different sign है तो subtract करना पड़ेगा 220 में से 27 220 में से 27 minus करेंगे 200 तो यहीं से जाएगे 7 और minus करने है 200 में से तो 193 ही बचेंगे 220 बढ़ा है उसका symbol minus है तो minus left hand side और right hand side दोनों का answer minus 193 आता है तो आप लिख दोगे left hand side is equal to right hand side therefore z is equal to minus 20 is a solution यह होगे आपका 6th part next हम करते है 7th part 7th part है हमारे पास 7 divided by y plus 1 is equal to 29 तो यहां से variable part तो देखो यह 7 by y इस term में y इंकलूड़ा तो इसको तो left hand side लिखेंगे 7 divided by y is equal to 29 plus 1 इदर जाके हो जाएगा minus 1 तो 7 divided by y यह आजाएगा हमारे पास 29 में से 1 minus होगा तो कितना आजाएगा 28 ठीक है clear होगा इसको लिखो 28 by 1 ठीक है आप चाहो तो इसको cross multiply कर लो ठीक है cross multiply करेंगे तो देखो क्या होगा इसकी और इसकी multiply होगी और y और 28 की ठीक है clear है 7 को 1 से multiply करेंगे और y को 28 से अब क्योंकि मुझे y वाले term left में लिखनी है तो मैं y वाला पहले multiply कर लेती हूँ y को 28 से multiply करेंगे तो कितना आएगा 28y और 7 को 1 से multiply करेंगे तो 7 वंजा 7 multiply में y is equal to 7 28 multiply में तो by में जाएगा तो ठीक है by में गया 7 वंजा 7 7 4 तो 28 तो answer आ रहा है y is equal to 1 by 4 ठीक है कितना है 1 by 4 चेक करेंगे left hand side और right hand side left hand side है question में मेरे पास 7 divided by y plus 1 यहां से आएगा 7 divided by y की जगा मेरा answer है 1 by 4 ठीक है तो मैं यहां लिख रही हूँ 1 by 4 प्लस 1 7 ठीक है यह बाई में 1 by 4 ठीक है अब मैंने आपको सिखाया था कि जैसे अगर बाई में लिखा हो जैसे यहां 2 by 3 है यहां 3 by 4 है तो उपर वाला नमबर तो आज़े टीज आएगा 2 by 3 और जो नीचे वाले term में उसका रैसी प्रोकल होगा 3 by 4 का उल्टा होके 4 by 3 multiplication में आजाएगा ठीक है यह 7 by 1 है actual में तो मैं इसको 7 का 7 लिख रही हूँ बाई में 1 by 4 है तो उल्टा होएगा तो यह आएगा 4 by 1 और प्लस में 1 अलग से है 7 for the 28 प्लस 1 कर देंगे तो कितना आजाएगा 29 और राइट है तो हमारी already question में ही दिया गया है वो तो हमारी 29 थी पह therefore y is equal to 1 divided by 4 is a solution next time करेंगे question no.8 3 by 5 x plus 2 by 5 is equal to 1 तो left hand side में मुझे variable part रखना है equal की जगा equal 3 divided by 5 x is equal to 1 यहीं पर ही plus के 2 by 5 यहीं दिर जाएगा तो हो जाएगा minus के 2 by 5 3 by 5 x इदर ही लिखेंगे is equal to 1 और 5 का एल से हमाएगा 5 ठीक है वन की टेबल में 5 आता है 5 पर और 5 की वन से multiply करेंगे 5 बंजा 5 निचे वाला सेम है तो उपर वाला भी यह आपको आता है बहुत अच्छे से करना वन की टेबल में 5 आता है 5 पर और उस 5 की वन से multiply किया 5 बंजा 5 3 divided by 5 x is equal to 5 में से 2 minus होगा 3 by 5 यहां multiplication में x is equal to 3 by 5 यह यहां multiplication में 3 by 5 अगर by वले टर में इदर आके उसका reciprocal होगा 5 उपर चला जाएगा और 3 नीचे मतलब 3 by 5 का उल्लिटा 5 by 3 3 बंजा 3 5 बंजा 5 तो answer आता है 8 का x is equal to 1 x is equal to 1 solution बने है अभी check करने है तो left hand side ले ले लेते हैं left hand side यहां लिखेंगे 3 divided by 5 x plus 2 divided by 5 और right hand side हम यहां पर लिखेंगे right hand side तो हमारी दी हुई है 1 यहां पर लिखो 3 divided by 5 x को replace करके उसकी जगा मुझे लिखना है 1 plus 2 by 5 अब किसी भी number को 1 से multiply करो 3 by 5 को 1 से multiply करेंगे तो कितना आएगा 3 by 5 ही आएगा plus यहां से आएगा 2 by 5 दोनों के नीचे 5 है तो 5 ही आपका LCM बन जाएगा नीचे 5 नीचे वाला सेम है तो उपर वाला भी सेम नीचे वाला सेम है तो उपर वाला भी सेम 3 plus 2 5 divided by 5 5 अंजा 5 तो left hand side का भी answer 1 राइट hand side का भी answer 1 तो आप लिखोगे left hand side is equal to right hand side therefore x is equal to 1 is a solution ठीक है यहां पर यह आपका question number 8 हो गया है next हम करेंगे question number 9 4y minus 2 is equal to 1 by 5 4y इदर ही लिखा रहेगा is equal to 1 by 5 minus 2 इदर जाके बन जाएगे plus 2 4y is equal to इसको solve करो 5L सेम नीचे वाला सेम है तो उपर वाला भी सेम 1 1 की टेबल में 5 कहां पर आता है 5 पर 5 डूजा 10 तो यहां से आता है 4y is equal to 11 divided by 5 10 plus 1 11 divided by 5 4 multiplication में है तो इदर जाके कहां जाएगा division में उपर से यहां जाएगा नीचे तो यहां है 11 divided by 5 for the 20 तो य का अंसर आया है 11 divided by 20 ठीक है यह आपका नाइन्थ पार्ट का अंसर आया है अब हम इसको चेक करने left hand side है हमारे question में 4y minus 2 और right hand side है 1 by 5 4 into y की जाएगा में लिखूंगी 11 divided by 20 minus 2 4 1s are 4, 4 5s are 20 तो यहां से आया है 11 divided by 5 minus 2 divided by 1 5 और 1 काल्सिय में हैगा 5 नीचे वाला पार्ट से में तो उपर वाला पार्ट भी से 1 की टेबल में 5 बता 5 पर 1 5s are 5 और यहां 5 से multiply होगा 5 2s are 10 तो यहां पर minus करेंगे 11 में से 10 minus होगा 1 by 5 दोनों का ही answer 1 by 5 आया है therefore y is equal to 11 by 20 is a solution question number 10 अब आप यहां पर देखो यह थोड़ा अलग है इसमें यह तो हमें देई रखा है variable part left में ही है तो इसको हमें पहले solve करना पड़ेगा 2 और 4 का calcium कितना आएगा 4 आएगा अब आप देखो 2 को 2 की table में 4 कहां पर आता है 2 की table में 4 आता है 2 2 the 4 ठीक है ठीक है यहां पर में लिख देती हूं 2 की table में 4 आता है 2 2 the 4 तो उपरवाले नंबर को 2 से multiply करेंगे 2 x x और 2 को multiply करेंगे तो यह आएगा 2 x plus constant part आगे लिखते है variable part पीछे निचे वाला same है 4 और 4 तो उपर वाला part भी same is equal to 12 2 x में 1 x add कर देंगे तो कितना होगा 2 x में 1 x add होगा तो यह आएगा 3 x divided by 4 या फिर मैं इसको 3 by 4 कर ऐसी प्रोकल 4 by 3 3 वंजा 3 3 4 तो 12 x का आएगा 4 4 तो 16 x is equal to 16 ठीक है x is equal to 16 हमारा answer है अब हमें चेक करने है left hand side ले ले लेते हैं वह हमारे पास x divided by 2 plus x divided by 4 और right hand side है मेरे पास 12 यहां पर x की जगह मुझे लिखने 16 divided by 2 plus x की जगह में हों 16 divided by 4 2 1 2 2 8 16 4 1 4 4 4 16 8 plus 4 ठीक है 8 और 4 add कर देंगे कितना हो जाएगा 12 left hand side और right hand side दोनों का ही answer सेम है left hand side is equal to right hand side therefore x is equal to 16 is a solution तो यहां पर हमारा question number 10 हो गया है फिर्स्ट पहले वाले वीडियो मेंने आपको question number 12345 करवाए थे अब इस वाले वीडियो में मैंने 5 to 10 करवाए है अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप वीडियो को like करें मेरे चैनल को subscribe करें और अपने friends के साथ share जरूर करें thank you so much झालूर को स्क्राइब करें पू़्छ bilmiyorum